Welcome to speed earning dot com. किसी स्टॉक का चार्ट हम लोग कैसे स्टडी करते हैं और उसमें क्यों बहुत बड़े बड़े मूवमेंट्स अचानक आ जाते हैं, ये समझना मुश्किल हो जाता है। तो इसको चार्ट की स्टडी से ही समझा जा सकता है। कई बार आपका सवाल होता है कि सर कोई चीज़ जो मुश्किल से तीन परसेंट पाँच परसेंट चलती थी, एक दिन अचानक चालीस परसेंट बीस परसेंट पच्चीस परसेंट क्यों चल गई? तो चार्ट में वो सब चीज़ें देख सकते हैं। यहाँ पे हमने indiabull रियल एस्टेट का ये चार्ट आप देख रहे हैं। यहाँ पे मनी कंट्रोल के ऐप में ये है, हम लोगों ने one day, five day, one month, three month, six month, one year, two year, five year और मैक्स चार्ट। मैक्स चार्ट अभी खोल के रखा है। मैक्स चार्ट में हमको ये पता लग रहा है कि क्या इसका हाई रहा है कभी। तो आप यहाँ पे ये हाईएस्ट पॉइंट देखने जाएंगे तो मालूम पड़ेगा आपको कि इसी स्टॉक ने आठ सौ रुपये तक का भी हाई बना रखा है। ये एट हंड्रेड का हाई कभी रहा था। या आप जब इसको ये करके देखते हैं, जूम करके, जूम इन जूम आउट करके, तो आपको आराम से पता लगता है कि यहाँ पे ये एट फोर्टी सेवन, एट फोर्टी एट का हाई, साढ़े आठ सौ रुपये का हाई रहा था। अब वो चीज़ दो सौ से बढ़ के वहाँ तक कैसे जाएगी ये आपको पता लगेगा, क्योंकि आप अगर इस हाई को जानते हैं तो पूरी कहानी समझ में आती है। तो ये आप इस चार्ट में यहाँ पे देखेंगे कि ये जो गिरावट आई थी, जिस तरह का यहाँ पे ये गैप बना था, इस गैप को चार्ट कहीं आगे जाके फिलअप करता है। जब भी उस सेक्टर में, उस स्टॉक में कोई डिमांड आती हो सकती हो, वो बात हो सकता है पाँच साल बाद हो। जैसे अब ये गिरावट की बात है तो दो हज़ार आठ नौ की मंदी में ये बहुत तेज़ी से गिरा और यहाँ नीचे तक आ गया। फिर इसमें थोड़ी सी शॉर्ट कवरिंग आई, ये इसने ये लेवल बनाया तो दो सौ इकसठ तक गया, फिर वापस गिरावट आ गई, फिर वो दो सौ इकसठ का लेवल जाने कहाँ गायब हो गया। तो एक बार ये देख सकते हैं हम लोग कि जब इस तरह का बॉटम बनाया, ये बॉटम यहाँ पे बनाया था अस्सी नब्बे रुपए के आसपास का, तो यहाँ थोड़ा हम फ़ायदा उठा सकते थे शॉर्ट टर्म में और अपनी आधे से ज़्यादा क्वांटिटी खाली कर सकते थे और दोबारा इसके हाई पे बाइंग के लिए तैयार खड़े रहते। अगर ये ऊपर आता ही नहीं तो हम उसको छोड़ के बैठे रहते, कोई तकलीफ़ नहीं थी हमको। जब चलेगा तब हम अपना पैसा इसमें लगाएंगे, नहीं तो हमारा पैसा किसी भी चीज़ में लगाने के लिए खुला था। इस पे आगे भी हम दूसरे स्टॉक्स के साथ बात करेंगे। अब मैक्स चार्ट देख लिया, हमको पता लग गया कि किस किस तरीके से मूवमेंट रहा, और आपको ये पता यहाँ होना ज़रूरी है कि कितने कितने दिनों तक कहाँ पड़ी रहती है प्राइस, मार्केट में रेट आता ही नहीं है। आप देखिए कि इतने सालों तक दो हज़ार ग्यारह से लेके ये सौ रुपये के नीचे घुसा, तो लगातार 2016-17 तक सौ रुपये के नीचे ही मेंटेन करता रहा। अब ये बात आप में घबराहट पैदा कर देगी, लेकिन कोई इन्वेस्टर अगर रेगुलर investment कर रहा है, रेगुलर खरीद रहा है स्टॉक्स को, तो उसके लिए तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो गई। उसका पैसा तो अभी से चार पाँच गुना हो गया है। ठीक है, मैक्स के बाद फिर हम बात करते हैं, अब हम जाएंगे टू इयर्स चार्ट में। तो दो साल के चार्ट में हमको पता लगता है कैसे मूवमेंट आते हैं। तो अगर हम चार्ट में ये देख लें कि ये एक हाई बना था रिसेंट जो एक सौ छः रुपये, एक सौ पाँच रुपये का था, तो दो साल बाद जब भी चार्ट में आपको पता लगे कि वो हाई ब्रेक हुआ है, आप बराबर वहाँ अपनी पोजीशन बना लीजिए और इस तैयारी के साथ बना लीजिए कि अभी हाई ब्रेक हुआ है तो ज़रूरी नहीं यहीं से भाग जाएगा, एकदम पाँच दस परसेंट का, पंद्रह परसेंट का डिप आ सकता है। तो आधी क्वांटिटी हमने खरीदी है, आधी क्वांटिटी की गुंजाइश रखी है कि नीचे डिप में खरीद लेंगे। मौका मिल भी सकता है और मौका ना मिले ये भी पॉसिबल है। तो यहाँ तो मौका मिला ही नहीं और उसी दिन ये 150 140 के लेवल को छू गया। एक दिन के अंदर ही इसने इतना बड़ा मूवमेंट, एक दिन में 40% का मूवमेंट दिखाया था। अब यही टू ईयर के बाद हम इसमें थ्री मंथ के चार्ट्स में जाते हैं और ये देखने का कोशिश करते हैं कि क्या चल रहा है। तो इन थ्री मंथ में इसका यहाँ लोएस्ट लेवल देख लें तो इस लेवल को ये तोड़ नहीं रहा है। 173 का लेवल इसके लिए एक रेंज हो गई है, इसको तोड़ेगा तो बहुत तेज़ी से नीचे जा सकता है। और ऊपर की अगर बात करें तो 214 के लेवल तोड़ेगा तो फिर से एक नया मूवमेंट आ जाएगा। वॉल्यूम हम लोग देख रहे हैं, वॉल्यूम का ग्राफ भी पता लगता रहेगा। तो कहीं अचानक से बड़ा वॉल्यूम आता है, जैसे आप यहाँ देखिए, यहाँ वॉल्यूम आया था इस दिन, फिर यहाँ वॉल्यूम आया था इस दिन, फिर यहाँ एकदम बड़ा वॉल्यूम आया था जब गिरावट हुई थी। तो इस तरीके से वॉल्यूम्स के ग्राफ भी चल रहे हैं, बाकी वॉल्यूम रेगुलर है, थोड़ा थोड़ा वॉल्यूम हो रहा है। अब लंबे समय में आपको ये चीज़ देखती रहनी है कि कितने कितने समय में ये रिपीट होके आता है इस तरह का मूवमेंट। फिर वन मंथ में आप जाते हैं, तो वन मंथ में आप जा रहे हैं तो वन मंथ में हम लोग क्या कर सकते हैं, एक तो डेली के लिए प्रीवियस डे का हाई लो देखा जा सकता है। अब ये दस जुलाई की बात कर रहे हैं तो हम लोग ये सात जुलाई का देख लें। हाई दो सौ सात रुपये पचहत्तर पैसा है, लो दो सौ दो रुपये चालीस पैसा है। इसके ऊपर स्टॉप लॉस बाइंग और सेलिंग लगा के रखा जा सकता है। और रिसेंट बड़े लेवल्स की बात करें तो यहाँ तक का बाईस जून तक का हम देख लेते हैं। ये लोएस्ट लेवल है, ये दिख रहा है 173 इसने दिखा रखा है, 213 का इसने हाई बता रखा है। तो एक काम कर सकते हैं हम लोग कि पिछले पाँच दिनों में ये तो 173 बहुत दूर का लेवल हो गया, इसको कंसिडर कर लें एक सौ नब्बे रुपये पंद्रह पैसे वाले लेवल को, और इधर दो सौ ग्यारह, दो सौ तेरह के लेवल को हम कंसिडर कर लेंगे।
तो 213 का लेवल ही जो हमने पहले देखा था उसको ध्यान में रखें। अब चार्ट्स में अगर आप रोज़ नए नए चार्ट्स देख रहे हैं तो आप भूल जाएंगे कि पहले आपने कौन सा चार्ट देखा था और उसमें क्या हुआ। और जिस दिन ये अपना लेवल ब्रेक करेगा और ऊपर चला जाएगा तब आपको ध्यान आएगा कि अरे हाँ हाँ ये तो 213 तोड़ने वाला था, 213 के बाद तो बहुत बड़ा मूवमेंट आने वाला था, तो 213 के बाद ये अचानक 230 240 भी हो सकता है। लेकिन अगर आप उस ज, उस मौके को, उस अपॉर्चुनिटी को मिस कर गए तो फिर कुछ बचता नहीं करने को। तो ज़रूरत इस बात की है कि आप 10 सेक्टर के 10 शेयर चुनें और उनके लेवल्स को दिमाग में रखें। बल्कि मैं तो कहूँगा कि रोज़ ऑर्डर प्लेस करके भी रख सकते हैं। आपका हर तीसरे चौथे दिन कोई ना कोई ऑर्डर ट्रेड एक्टिवेट हो जाएगा और आपको हर तीसरे दिन 3-4% मिलने के चांसेस बनते हैं, जो कि आपके इंट्राडे के टारगेट को बहुत कम रिस्क के साथ, बहुत कम एनर्जी और बहुत कम टाइम जो इन्वेस्ट किया उसके साथ आपको रिटर्न दे सकता है। तो ये एक तरीका आप अप्लाई कर सकते हैं। वन मंथ का चार्ट हमने यहाँ पे देख लिया है। अब हम चाहें तो फाइव डे के चार्ट पे भी जा सकते हैं। पिछले पाँच दिन का चार्ट कैंडल स्टिक नहीं दिखाएगा, लाइन देखने का कोशिश करते हैं। तो लाइन चार्ट हमको ये लेवल्स दिखा रहा है। तो ये एक इम्पोर्टेंट लेवल पाँच दिन में हमको नज़र आ रहा है। ये प्राइस आपको नज़र आ रही है दो सौ तीन रुपये पचहत्तर पैसे। ये लेवल इसने तोड़ा नहीं है। इधर हम देख लेते हैं, ये एक इम्पोर्टेंट हाईएस्ट लेवल मुझे नज़र आ रहा है दो सौ ग्यारह साठ, दो सौ बारह मान लेते हैं। और यहाँ पे ये अल्टीमेट सपोर्ट टूट जाता है तो फिर तो रिवर्सल हो जाएगा। तो 195 का लेवल अगर इसने तोड़ दिया तब तो फिर गिर के ये नीचे जा सकता है। तो ये हम पाँच दिन के चार्ट में देख सकते हैं। हमको यहाँ पे चार जुलाई, पाँच जुलाई, छः जुलाई, सात जुलाई ये पूरा मूवमेंट नज़र आ रहा है। और वॉल्यूम का ग्राफ आप इस तरीके से देख रहे हैं। अब इसी यहीं पे वापस एक अच्छा वॉल्यूम का ग्राफ बन जाए जैसा ये है या इससे भी बड़ा, तो उस दिन ब्रेकआउट हो जाएगा, या तो पॉजिटिव या नेगेटिव। तो स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल करके आप उसका पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं। बाकी वीडियोस की अपनी लिमिटेशन होती है, वीडियो टेक्स्ट बुक्स की तरह होते हैं। तो टेक्स्ट बुक्स और स्कूल्स में या कॉलेजेस में जो फ़र्क होता है वही ट्रेनिंग क्लासेस और वीडियोस का फ़र्क है। तो कई बार लोग बात करते हैं कि सर वीडियोस तो हमको मिल ही गए हैं, तो ट्रेनिंग लेने का ज़रूरत है क्या? तो ट्रेनिंग में हमने जो बोला है क्या आपने उसको वैसा ही समझा है? अगर नहीं समझा है तो आपको एक अच्छे बिजनेस की मैन की तरह ये एटीट्यूड रखना चाहिए कि मैं इतना बड़ा बिजनेस अगर कर रहा हूँ और रोज़ के 2000 या 5000 रुपये कमाने के बारे में सोचता हूँ, तो क्या मैं ढाई सौ से तीन सौ रुपये रोज़ का एक्स्ट्रा इन्वेस्ट करके उस चीज़ को अश्योर ना कर लूँ, इतना गहराई से ना सीख लूँ कि बाज़ार के हर हाल में मैं सेफ रहूँ और मुझसे ऐसी कोई गलती नहीं हो जो कि नहीं होनी चाहिए।
क्योंकि लोग जानते हैं कि सही चीज़ क्या है, करना क्या है, प्रिंसिपल्स उनको पता होते हैं, फिर भी बाज़ार जब चलता है और आपको वहाँ पे रेड और ग्रीन कलर नज़र आता है तो आप बहक जाते हैं। उस बहकने से बचने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम लोग तसल्ली से चीज़ों को सीखें। आप यहाँ पे एक कंपेयर करके एक ऑप्शन है, उसको भी देख सकते हैं। तो अगर इसी चीज़ को हम कंपेयर करना चाहें किसी और के साथ, जैसे हमने ये डीएलएफ के साथ कंपेयर कर लिया इसको, तो आप डीएलएफ से इसको कंपेयर भी कर सकते हैं, तो दो चार्ट इकट्ठे खुल जाते हैं। तो इसमें पता लगता है कि डीएलएफ लगातार एक जैसा परफॉर्म करके ऊपर गया है और इंडिया बुल कई बार नीचे रहा और उसके बाद एकदम आउट परफॉर्म करके ऊपर चला गया और फिर अभी अंडर परफॉर्म कर रहा है, बाद में वापस आउट परफॉर्म कर सकता है। तो डीएलएफ एक लार्ज कैप की तरह थोड़ा बिहेव कर रहा है, तो इंडिया बुल रियल एस्टेट थोड़ा मिड कैप टाइप का मूड दिखा रहा है। तो इस तरह के आपके कंपैरिजन से आपको पूरा पिक्चर क्लियर हो जाता है। नहीं तो जिस चीज़ में आप रोज़ काम कर रहे हैं उसको भी आप जानते हैं ज़रूरी नहीं है, आपसे गलतियां हो सकती है। तो चार्ट देखने की आदत डाल लीजिए, जितना आप चार्ट देखेंगे उतनी ही आपकी समझ गहराई से बढ़ती जाएगी। और हम सिर्फ देखने को कह रहे हैं, समझने को नहीं। कई बार लोग ये बहाना करते हैं कि सर हमको समझ में नहीं आता, तो देखते देखते समझ में तो आने लग जाएगा। और फिर क्लासेस में तो हम पूरा डिटेल में अप्लाइड technical analysis वो भी सिंप्लीफाई करके आपको समझा रहे हैं। तो इतना सिंपल है कि कोई लेमैन भी, कोई कम एजुकेटेड इंसान भी उसको आसानी से सीख सकता है, उसका फ़ायदा उठा सकता है। ठीक है, आप प्रैक्टिस करते रहें। Thank you.